irm कि है एभरेंज इंपोरेंट है देखो हर बार एक्जांब के अदर एक कोस्टन तो अबनाट है क्यूर्य इस बार भी आया था 2012 के अंदर ब्रते पर जैख आज़ीस कोस्टन आया था और इजी कोस्टन आ थे आप एवरेज एजी कोस्चिए आता है एक्जाम के अंदर तो अभी स्टार्ट कर रहें थोड़ा सा ध्यान से समझ लेंगे एक एक नसेप्ट क्लियर हो जाना है ओके तो अभी देखिए सबसे पहले अगर हम बात करते एवरेज तो एवरेज के अंदर बेसिकली है क्या अगर मान लीजिए मेरे पास में आप यह कह सकते हूं कि अगर मैं कहते हूं कि फॉर एग्जामपल आज क्लास के अंदर 10 स्टूदेंट्स हैं मैं करें आज क्लास के अंदर 10 स्टूदेंट्स है ठीक है कल क्लास के अंदर 12 स्टूदेंट से ठीक है नेक्स्ट देए क्लास के अं है different different and we want to find out the average average means what कि हम एक तरह से कह सकते हैं कि हम हर एक दिन को calculate ना करके हम उन सभी का एक point निकाले कि अगर मालो मैं कहूं कि 12 on average students आ रहे हैं ठीक है क्योंकि अगर हम वैसे देखें तो बना पास में कितना बन रहा है 36 बन रहा है 36 बन रहा है 36 बन रहा है 36 students ने 3 days के अंदर class अटेंड करें तो on average कितने अटेंड करें कि भी 3 days की बात और यह तो हम divided by 3 कर देते हैं तो क्या आ जाता हो yes this is 12 ओके तो हम क्या कह देते कि 12 on average students ने class से टेंड करें तो बिल्कुल सा point है simple सा point है तो इस तरह से जो average है पिटा उसके लिए जो formula बनता है formula average के लिए क्लिए क्या बन जाता इस तरह से क्या कह रहा है कि sum of observation divided by number of observation sum of observation divided by number of observation तो अभी मैं क्या कह रही हूँ आप लोगों कि average है कि basically an average in an arithmetic mean arithmetic mean of given data is the sum of given observation divided by number of observation तो कैसे find out करोगे आप yes कार्तिक गुड हाँ जी तो क्या कह रहा है कि average हम कैसे find out करेंगे sum of observation जितनी भी observations आपके पास given उन सब को total कर लोगे plus कर लेंगे and then divided by total number of observations कितनी है जैसे अभी मैंने एक छोटा सा example लिया आप लोगों के सामने कि हां जी first day 10 students है second day 12 students है और next day मान लिजी हमारे पास में 14 students है and we want to find out the average of these three days then in that case क्या कर रहे है हां जी क्या करें सभी को add किया हमने सभी को add किया और उसके बाद में उसको three से divide कर दिया तो यहां पर क्या हुआ sum of observation means कितनी भी observations है उनको क्या करना जोड़ देना है add कर देना है and after that you will divide it by number of observation simple साय कोई मुश्किल और इस पर आपका यह मान के चलो कि चोटे से concept के उपर आपका 2.5 नंबर पक्ता है ओके तो अभी इसके उपर जो नकोस्टेंस आ जाते हैं वह डिपेंड करता है कि आपके पास में या तो statement पे बेस्ट कोस्टन आजाए exam के अंदर या फिर इस पॉसिबल्टी कि numbers पे बेस्ट कोस्टन आजाए कि थोड़ा सा confusion के लिए numbers डाल देते हैं तो बिल्कुल भी confused नहीं हो ना अभी देखो मैंने आप लोगों को number system के अंदर कुछ formulas कराए थे numbers पे बेस्ट है ना तो वही एक बार अब दुबारा से अब करेंगे अगर अपने पास में आ जाता है average of first n natural number n natural number का क्या find out करना आपको average करना है and I told you what is the sum of first n average first n natural number क्या था आपके पास में अगर हम बात करते बिटा sum की तो क्या था आपके पास n into n plus 1 divided by 2 यह होता था कुछ अलग से नए formulas रर्न नहीं करने आपने these are the same formulas which we have already done okay the sum of the n natural number is n into n plus 1 divided by 2 and here I want to find out the average so for average we have to divide it by n okay so you will divide it by n and when you will divide it by n then this n is cancel out by this okay and we get a new formula for average, average के लिए क्या करेंगे, this is n plus 1 divided by 2, that means what, कि जितने भी formulas आपके sum थे, उसके अंदर सभी का n हम cancel out कर देंगे, तो क्या आजाएगा आपके पास में, average आजाएगा, okay, तो अभी यहाँ पे एक बार जल्दी से revise कर लेते, क्या है, average of first n natural number, this is n plus 1 divided by 2, okay, average of first n even number, sum of first n even number was what, n into n plus 1, so n will again cancel out, so we will have n plus 1, the average केसे निकालेंगे, n plus 1, okay, average of first n odd numbers, sum of n odd numbers was n square and average will be, n will be cancel out by the n and there will be n only, okay, A, सिरफ आपका क्या आजाएगा, n, next time, average of consecutive numbers, consecutive numbers अगर आपके पास में है, then how to find out the average, average केसे निकालेंगे, average will be first number plus last number divided by 2, अब देखिए, मैंने आप लोगों का AP कर वाई थी, AP arithmetic progression करा था हमने, in that case, what was the sum of AP, sum, sum was n divided by 2 into first number plus last number, this was the formula and now I want to find out average, so in case of average, what I will do, divided by n, so the formula will become first number plus last number divided by 2, okay, this same formula will be used for any AP, कोई भी आपके पास में AP गीवन है and you want to find out the average of that numbers, in that case, क्या करोगे, first number plus last number divided by 2, okay, then average of 1 to n odd numbers, अब देखिए, odd numbers अगर हम कर रहे हैं, तो उस case के अंदर क्या है आपके पास में, n last odd number plus 1 divided by 2, अब देखिए, अभी मैंने आप लोगों के एक formula दिया था, क्या average of n odd numbers, तो क्या था आपके पास n, अब आप कहोगे कि मैदम, confusion हो रहे हैं, कि यहाँ पे n कह रहे हो, और यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं पिटा, last odd number plus 1 divided by 2, now there is possibility कि अपने पास में, अगर numbers आ रहे हैं, मैं ही कहते हूं कि मेरे पास में numbers क्या हैं, numbers are 1, 3, 5, 7, 9, up to, for example I will say this is 85, okay, अभी अगर मुझे पता है कि n की value क्या है, अभी यहाँ पे n तो given नहीं है, n given नहीं है, so first of all आप क्या करोगे, पहले n की value find out करोगे, अगर आपके पास में, आपको n की value पता है, in that case आपका answer क्या आजाएगा, n will be your average, okay, बट अगर आपको n की value नहीं पता, in that case क्या करना है, कुछ नहीं करना, just last number को उठाएगे, क्या है आपके पास में 85, कुछ में 1 add कर देंगे and then divided by 2, okay, so कितना आगया है आपके पास में, 86 divided by 2, that means कि 43, क्या आजाएगा, this will be 43, बिलकुल simple है पिटा, तो भई अगर आपको n की value पता है, in that case, you will apply this one, अगर आपको n की value नहीं पता, in that case क्या करोगे, yes, क्या करेंगे हम, last odd number plus 1 divided by 2, and the second formula is average of 1 plus 1 to n even numbers, if these are even numbers like 2, 4, 6, 8, okay, in that case क्या करेंगे हम, last even number plus 2 divided by 2, even के case में क्या करना है, you will add 2, you will add 2 and then divided by 2, okay, उसके बाद है आपके पास average of square of first n natural number, square, क्या formula था समका, it was n into n plus 1 into 2n plus 1 divided by 6, this was sum.